bitwise operator bitwise operator binary operations के ओपर binary numbers के ओपर वर्क करता है यह generally testing value को set कराने के या bit को shift कराने के काम में आता है यह केवल word और character and teaser data type में ही use किया सकते हैं क्योंकि इसमें binary के ओपर operations होते है एक byte में 8 bits हो जाते हैं तो already एक बड़ा number हो जाता है जिसमें transformation के लिए इसलिए जो complex data types हैं जैसे की flow, double, long, double, wide इन में हम ये operation नहीं कर सकते हैं इसके लिए जो हम operator यूज़ करते हैं तो single ampersand तो end operator के लिए single vertical bar और operator के लिए XOR caps lock कर जो sign आई है फिर tilde sign not operator के लिए tilde sign जैसे की हम destructor में भी यूज़ करते हैं वही sign हम not operator के लिए यूज़ करते हैं shift right और shift left ये वाले operator हम bit को right shift करने और left shift करने के गामे रेते हैं इसका हम आगे देखते हैं क्या use है as bits are shifted off one end zeros are brought in the other end यहां पर जो जैसे ही shift होता है left shift या red shift तो zero से replace हो जाता है यह नहीं कि आपकी जो value left shift हो गई है वो आगे से वापस से round में नहीं आके use होगी यह अपने वहां से तो destroy हो जाएगी और नई value तो one कर देगा one दो zero कर देगा इस तरही के से हम जो binary districts के ओपर हम अपने operations कर सकते हैं यह unary operator है और data type के size को calculate करने के काम में आता है इसमें यह एक integer को written करता है size of के parameter के अंदर अगर हम जैसे की data type भी लिख देते हैं तो data type का size बता देगा और अगर हम integer float character values लिखते हैं तो उसका size बता देगा इसका एक example मैं size of operator के लिए हम एक variable लेते हैं कि integer type का हम a size of operator के अंदर pass करते हैं तो हमें उसका size पता चल जाएगा हम उसकी value नहीं पता कर रहे हम यह पे memory में कितना size a ले रहा है वो पता करते है तो output 2 आता है यानि कि a integer type का है और उसका size 2 है इसी चीज़ को हम direct भी पता कर सकते हैं कि integer कितना size लेता है तो integer 2 size लेता है इसी तरहीं से हम float लेखते हैं तो इसका output 4 होता है 4 memory लेता है float अगर 4.0 लेते हैं तो यह double हो जाता है क्योंकि हम नहीं यहाप है float को define नहीं किया है 4.0 यहाँ पर by default double हो जाता है क्योंकि हम ने से float نہیں define किया तो यह 8 byte लेग है क्योंकि 8 byte लेता है इसी तरह के से आप कोई भी number कितना कितना memory ले रहा है या character कितना memory ले रहा है उसका या था अपडेडर टाइप ले दिजिए या उसकी value ले ले दिजिए तो automatic उसका size memory में कितना ले रहा है वो बता देगा अधिक lectures के लिए subscribe कीजिए देखते रहिए सीखते रहिए और practice कीजिए धन्यवाद